तो भाई रोमन रेंस के survivor series ओपोनेंट के लिए आपको एक टूर्नामेंट देखने को मिल सकता है डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अंदर। साथ में रोमन रेंस टाइटल हार सकते हैं या तो survivor series के अंदर या फिर डे वन के अंदर। इसके लिए एक पिच निकलकर सामने आई है। अल्सो भाई रोमन रेंस के crownjewel मैच के लिए क्या प्लान है, ब्रॉक लेसनर एंड गोल्डबर्ग का क्या प्लान है crownjewel को लेकर, और स्मैकडाउन की जो फाइनल व्यूवरशिप आई है वो सुन के आप शॉक हो जाओगे। प्लस Veermahan के बारे में बात कर लेंगे, तो आप वीडियो को देखना बिल्कुल अंत तक। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले हम लोग बातों को शुरू कर लेंगे स्मैकडाउन की फाइनल व्यूवरशिप से। तो भाई स्मैकडाउन की जो फाइनल व्यूवरशिप है वो है two point three six seven million. यह फाइनल व्यूवरशिप है, मतलब ये एक्चुअल नंबर है। एंड इतने व्यूवरशिप जो है टू इन किए थे स्मैकडाउन के लिए। अगली स्टोरी है Veermahan को लेके। Veermahan को लेके क्या प्लान्स है वो मैं आपको बता दूं। According to Fightful Select Veermahan को लेके डब्ल्यू डब्ल्यू ई के पास कोई भी प्लान्स नहीं है। एंड यह चीज मैं पिछले दो तीन महीनों से सुन रहा हूँ कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई के पास कोई प्लान्स नहीं है Veermahan को लेके। जब जब मैं ये बात सुनता हूँ Veermahan शो ऑफ हो जाते हैं, एक मैच लड़ते हैं फिर गायब हो जाते हैं। तो यही हो रहा है Veermahan के साथ। Veermahan के लिए कोई प्लान्स नहीं है। अब क्या होगा देखना होगा। हाँ, एक पिच है कि गोल्डबर्ग से मैच हो सकता है उनका crownjewel में, बाकी तो वो वक्त बताएगा क्या होगा। हम लोग बात कर लेंगे crownjewel के बारे में। गोल्डबर्ग एंड ब्रॉक लेसनर का क्या प्लान्स है, अभी अर्ली पिचेस क्या है, इनको लेके क्या पिच किया जा रहा है, क्रिएटिव टीम ने क्या पिच किया crownjewel के लिए, उनको जान लेते हैं। So according to Zero News जो रिपोर्ट है उसका कहना है कि गोल्डबर्ग वर्सेस ओमस या फिर वीर। मैंने आपको पहले बताया कि गोल्डबर्ग वर्सेस वीर प्लान है, गोल्डबर्ग वर्सेस ओमस भी अब ऐड हो चुका है। या तो गोल्डबर्ग वर्सेस ओमस होगा सऊदी अरेबिया में या तो गोल्डबर्ग वर्सेस वीर होगा करंट पिच के हिसाब से, मतलब ऐसे आइडियाज पिच किए गए हैं। ब्रॉक लेसनर की बात करें तो मालूम है हमें Brock Lesnar versus Bobby Lashley यह है पिच। तो ये दोनों मैचेस गोल्डबर्ग एंड लेसनर के लिए पिच किए गए हैं crownjewel के लिए। पिच का मतलब यह नहीं होता है कि अनाउंस हो गया है, कार्ड में लिख दिया गया है। पिच का मतलब होता है कि आइडिया शेयर करना। crownjewel में रोमन का भी मैच होने वाला है, तो रोमन का क्या मैच हो सकता है? तो अभी के हिसाब से जो प्लान्स है वो है Roman Reigns versus Karrion Kross के, यानी कि रोमन टाइटल डिफेंड करेंगे crownjewel में कैरियन क्रॉस के अगेंस्ट। अगली अपडेट भी है रोमन रेंस को लेके। तो भाई रोमन रेंस कब हार सकते हैं टाइटल? डेव मेडिसिन ने बोला कि इस साल रोमन हारेंगे नहीं। ऐसे में बताना है जरूर न्यूज का कि कुछ पिचेस अगेन पिच है कि रोमन या तो survivor series में हारेंगे या तो अगले साल नेक्स्ट ईयर डे वन में, यह भी पिच है। एंड अपनी जो फाइनल अपडेट है वो भी है survivor series को लेके। survivor series के अंदर रोमन रेंस का ओपोनेंट कौन हो सकता है, तो इसको लेकर जेरो न्यूज का कहना है कि डब्ल्यू डब्ल्यू एक टूर्नामेंट जो है अनाउंस कर सकती है। एक नंबर वन कंटेंडर टूर्नामेंट हो सकता है रोमन रेंस के चैंपियनशिप के लिए, एंड जो जीतेगा उस टूर्नामेंट को वो रोमन को फेस करेगा survivor series के अगेंस्ट। तो करंट ये कुछ प्लान्स है, टूर्नामेंट वगैरह हो सकता है survivor series ओपोनेंट के लिए रोमन रेंस के लिए। क्या आप देखना चाहोगे? आप कमेंट करके बताना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।